हेलो, हाँ जी, कैसे हो आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब Channel Legal Pathshala पर। अगर आप इस Channel पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो Channel को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। और जैसा कि काफ़ी सारे बच्चे डेली कह रहे थे कि सर टीपीए के जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस है वो बता दीजिए, सो that हमारा जो एग्ज़ाम है, क्योंकि टीपीए थोड़ा सा हैवी और थोड़ा सा टेक्निकल सब्जेक्ट लगता है, तो बच्चों की डिमांड थी कि सर टीपीए के ऊपर कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस बता दीजिए जिनको हम पढ़ के जाएं और वहाँ से कुछ क्वेश्चंस आएँ तो वो तो हम कर ही लें, ठीक है। तो आज के इस सेशन में जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं, UP, Punjab, chhattisgarh judiciary के लिए है। बेसिकली इंपॉर्टेंट सेक्शंस हम डिस्कस कर रहे हैं transferofpropertyact के, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नंबर ऑफ टाइम्स देखा गया है कि यहीं से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, खासतौर पर प्री एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो, ठीक है। तो जो बच्चे UP के लिए, Punjab के लिए या छत्तीसगढ़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो वो इस वीडियो को पूरी देखें, ठीक है, स्टार्टिंग से लेके एंड तक। ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं है, कुछ सिलेक्टेड सेक्शंस मैं आपको मेंशन कराऊंगा जो आपको पढ़ने ही पढ़ने, आप पढ़ के चले जाइएगा बेयर एक्ट से, ठीक है। देर आर चांसेस कि 90 टू 95% आपका क्वेश्चन ठीक हो जाएगा प्रीलिम्स में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करें आज का सेशन। चलिए सेशन स्टार्ट करने से पहले एक बार कमेंट में हाउस द जोश बता दीजिए कैसे आप सबका। चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। ओके, थोड़ा सा बताना चाहूँगा, अगर आप इन डिटेल पढ़ना चाहते हो transferofpropertyact या कोई भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट या पूरा कोचिंग लेना चाहते हो तो आप अनअकैडमी पे ज्वाइन कर सकते हैं मुझे by using this code legal Pathshala 10 code use कीजिएगा अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन लेते समय, जिससे 10% डिस्काउंट, साथ में मेरी पर्सनल गाइडेंस आपको मिलने वाली है। एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट एक और है जो मैं आपको करना चाह रहा हूँ। 15 जनवरी कल दोपहर को 12 बजे, ठीक है, अनअकैडमी Judiciary स्कॉलरशिप टेस्ट हो रहा है। अगर आप फाइनेंशियली वीक हैं, पैसे नहीं है, ठीक है, तो इस टेस्ट को दीजिएगा, आपको 100% स्कॉलरशिप मिलेगी। अगर रैंक 1 से 5 आता है, 6 से 25 आता है तो 50%, 26 से 100 आता है 30% और 101 से 500 25% और 501 से लेके 1000 तक आता है तो 20% आपको स्कॉलरशिप दी जा रही है। तो इसको मिस मत करना, ठीक है। अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, वहाँ पे karan sangwan सर्च करना, ठीक है, और फिर legal pathshala 10 कोड यूज़ करना इसको देने के लिए, स्कॉलरशिप टेस्ट को देने के लिए, फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए कुछ रनिंग बैचेज हैं, ये फीस स्ट्रक्चर है, अनअकैडमी पे आप ज्वाइन करना चाहें तो पॉज करके देख सकते हैं। हम कर रहे हैं important sections of transferofpropertyact for UP, Punjab and Chhattisgarh. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। एग्जाम टारगेट हमारा UP, Punjab एंड छत्तीसगढ़ ही है इस वीडियो में। चलिए, तो आप लोगों के पास बेयर एक्ट होगा, मैं भी अपना बेयर एक्ट लेके आया हूँ, ठीक है, अपना बेयर एक्ट रखिएगा साथ में। This is my bare act, transferofpropertyact. मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस टिक करवाने जा रहा हूँ, ठीक है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, तो मेरे साथ टिक करते चलिएगा।
चलिए, तो अगर हम यहाँ से इनिशियली बात करें, ठीक है, सेक्शन नंबर वन से बात करें तो शॉर्ट टाइटल, कमेंसमेंट, एक्सटेंट तो आपको हमेशा पता ही होना चाहिए, ठीक है। तो सेक्शन वन जो है ये तो आप मान के चलें कि आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट सेक्शन है, कब टीपीए आया आपका, कहाँ तक इसकी एक्सटेंट है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें सेक्शन टू आपको नहीं पढ़ना है, रिक्वायरमेंट नहीं है हमारे, ठीक है। सेक्शन थ्री आपको कंप्लीटली आना चाहिए प्री पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत अच्छे से आपको सेक्शन थ्री पढ़ना है, ठीक है। सेक्शन थ्री के बाद बात करें तो सेक्शन फोर जो है, सेक्शन फोर को पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है, नहीं आता है प्री एग्जाम में, ठीक है। आई होप आपको स्क्रीन विजिबल होगी, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ, ठीक है। सेक्शन फोर के बाद देखेंगे आप लोग, सेक्शन फोर के बाद चैप्टर वन स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। चैप्टर वन में हमें क्या पढ़ना है देखिए, सेक्शन फाइव बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रांसफर ऑफ property, ठीक है, बिल्कुल भी मिस आउट नहीं करना है। ट्रांसफर ऑफ property आपको पढ़ना है, बहुत अच्छे सेक्शन। सेक्शन सिक्स आपको पढ़ना है, व्हाट मे बी ट्रांसफर्ड, ठीक है। सेक्शन सिक्स के बाद आपको पूरा जो है सेक्शन सिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है प्री के लिए, ठीक है। सेक्शन सेवन भी पढ़ना है, पर्सन्स कॉम्पिटेंट टू ट्रांसफर, ठीक है। साथ के साथ में आपको सेक्शन एट पढ़ना है, ऑपरेशन ऑफ ट्रांसफर क्या रहने वाला है, ऑपरेशन ऑफ ट्रांसफर क्या रहने वाला है। सेक्शन नाइन आपको प्री के लिए पढ़ना है, सेक्शन टेन आपको पढ़ना है प्री के लिए, इलेवन आपको पढ़ना है, ट्वेल्व आपको पढ़ना है, थर्टीन पढ़ना है, transfer for the benefit of unborn person, and section fourteen पढ़ना है, ठीक है, ठीक है। अब आइए, ये तो जो इनिशियल सेक्शन है ये तो सारे आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। सेक्शन फिफ्टीन आप नहीं पढ़े, ठीक है, प्री में नहीं आता, चांसेस बहुत कम है। सेक्शन सिक्सटीन भी आप ना पढ़े, ठीक है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। सेक्शन सेवनटीन की बात करें, डायरेक्शन फॉर एक्यूमुलेशन, ये इंपॉर्टेंट है, प्री में आता है। सेक्शन एटीन फिर प्री में आता है, आई होप स्क्रीन विजिबल होगी। सेक्शन नाइनटीन वेस्टेड इंटरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपको पढ़ना है, ठीक है। वेस्टेड इंटरेस्ट तो कभी छोड़ना भी नहीं है, ठीक है। चलिए सेक्शन नाइनटीन के बाद आपको पढ़ना है section twenty, when unborn person acquires vested interest on transfer of his benefit, ठीक है। सेक्शन ट्वेंटी वन, ये वेस्टेड इंटरेस्ट और कंटिजेंट इंटरेस्ट तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है प्री के लिए, ठीक है। यहाँ तक टिक कर लिए, दो सेक्शन नहीं पढ़ने, पंद्रह एंड सोलह आपको नहीं पढ़ने, आप क्रॉस कर सकते हो, काट सकते हो, प्री के लिए तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे की बाइफर्केशन मैं करवाता हूँ आप लोगों को, थोड़ा जूम कर लेते हैं स्क्रीन को। अब आइए सेक्शन ट्वेंटी टू से देखते हैं क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना। सेक्शन ट्वेंटी टू की मैं बात करूं तो सेक्शन ट्वेंटी टू आपको नहीं पढ़ना है, transfer to members of a class who attains particular age, ठीक है। सेक्शन ट्वेंटी थ्री आपको नहीं पढ़ना, transfer contingent on happening of uncertified uncertain event नहीं पढ़ना है। ट्वेंटी फोर आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। ये तीनों सेक्शन ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, twenty four नहीं पढ़ने हैं, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ मैं। ट्वेंटी फाइव पढ़ना है आपको कंडीशनल ट्रांसफर, ठीक है।
25 में जो इलस्ट्रेशन है चार की चार बहुत अच्छे से आनी चाहिए। 26 प्री के लिए पढ़ना है, ठीक है। 27 की इलस्ट्रेशन पढ़नी है सिर्फ, 27 की सिर्फ और सिर्फ इलस्ट्रेशन पढ़नी है, ठीक है। 28 नहीं पढ़ना आपको। 29 की इलस्ट्रेशन पढ़नी है सिर्फ और सिर्फ, ठीक है। 30 जो है, 30 की भी आपको इलस्ट्रेशन पढ़नी है, ठीक है, यहाँ पे इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन। 30 के बाद जो है 31 की भी आपको सिर्फ इलस्ट्रेशन पढ़नी है, सेक्शन आप स्किप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, इलस्ट्रेशन पढ़ लेना, ठीक है। और 32 आपको प्री के लिए पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 33 नहीं पढ़ना प्री के लिए, ठीक है। UP वाले बच्चों 34 बिल्कुल मस्ट है आप लोगों के लिए। UP के लिए जो है transfer conditional performance of act time being specified बहुत इंपॉर्टेंट है UP जे वालों के लिए, ठीक है। 35 हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है, इलेक्शन प्री में आता है, काफ़ी बार पूछा भी गया है, बहुत अच्छे से पढ़ लेना इसको, ठीक है। 35 के बाद अगर हम बात करें तो ये कुछ सेक्शंस हैं आपके यहाँ पे। अपॉर्शनमेंट पूरा ही कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, 36, 37 प्री में बहुत बार पूछा जाता है, इसकी जो इलस्ट्रेशन है 37 की बहुत अच्छे से कर लेना, ठीक है। और अगेन सेक्शन 38 ओनली फॉर UP जे वाले बच्चे, UP जे वाले सेक्शन 38 को बहुत अच्छे से पढ़े, Punjab एंड छत्तीसगढ़ वाले मत पढ़ना। 39 दोनों को पढ़ना है, सबको पढ़ना है, प्री के लिए 39 इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 40 अगेन 40 जो है ये UP वाले बच्चे पढ़ेंगे, Punjab एंड छत्तीसगढ़ वाले छोड़ सकते हैं इसको 40 को। 41 हर किसी को पढ़ना है, प्री के लिए इंपॉर्टेंट है 41, ठीक है। 42 नहीं पढ़ना आपको, ठीक है। 43 आपको पढ़ना है अगेन प्री के लिए, ठीक है। 43 के बाद 44, 45, 46, 47 नहीं पढ़ने, ये चार सेक्शन नहीं पढ़ने हैं, 44 से लेके 47 तक। 48 आपको पढ़ना है प्री के लिए, डॉक्ट्राइन ऑफ प्रायोरिटी इंपॉर्टेंट है, प्री में आता है, ठीक है। 49 नहीं पढ़ना आपको, 50 नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट आइए 50 के बाद आइए, 50 के बाद जो 51 है नहीं पढ़ना, ठीक है। 51 के बाद 52 पढ़ना है, प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, डॉक्ट्राइन ऑफ लिस पेंडेंस, ठीक है। 53 आपको पढ़ना है, ये सिर्फ बेर एक्ट से पढ़ लेना प्री एग्जाम में, सिर्फ और सिर्फ बेर एक्ट ओरिएंटेड प्रिपरेशन करना। 53 ए भी पढ़ना है आपके, देखना टीपीए में सारे ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन ठीक हो जाएंगे, ठीक है। ये सारे जितने भी मैं यहाँ पे टिक करवा रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ आपको बेर एक्ट से पढ़ने हैं, बेर एक्ट के अलावा कुछ मत उठाना टीपीए का, ठीक है। बेर एक्ट से पढ़ लो, मोर देन सफिशिएंट है, सारे क्वेश्चन ऑलमोस्ट ठीक हो जाएंगे, ठीक है।
नाउ 53 ए तक हो गया हमारा। 53 ए के बाद हमें सेल पढ़नी बहुत अच्छे से, प्री में आती है, ठीक है। सेल के बाद जो जैसे ये आपका सेक्शन है 55, इसकी सिर्फ हेडिंग हेडिंग पढ़ लेना, ठीक है। आपको पता होना चाहिए राइट एंड लायबिलिटीज कहाँ दी हुई है, सिर्फ हेडिंग हेडिंग, ठीक है। 55 की हेडिंग हेडिंग पढ़नी, पूरा मत पढ़ना, जरूरी नहीं है, प्री में नहीं आएगा, इन डिटेल 55 नहीं पढ़ना है। 56 अगेन आपको प्री के लिए पढ़ना है, ठीक है, अच्छे से पढ़ लेना प्री के लिए, ठीक है। 56 के बाद 57 नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। 57 के बाद हम आगे चलते हैं मॉर्गेज। मॉर्गेज के ऊपर आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, कितने प्रकार की होती है, कौन सी मॉर्गेज क्या है। ये जो है ना, ये ये वाला, ये पोर्शन बहुत अच्छे से समझ लेना, बहुत अच्छे से पढ़ लेना, बेरेक्ट से ही समझ में आ जाएगा, कुछ और देखने की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो 58 आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, प्री में बहुत बार क्वेश्चन आता है मॉर्गेज के ऊपर, ठीक है। 59 नहीं पढ़ना, ठीक है। 59 ए भी आपको नहीं पढ़ना है। तो इस चैप्टर में, चैप्टर नंबर 4 में सिर्फ 58 आपको पढ़ना है प्री के लिए, ठीक है। नेक्स्ट मैं बात करूं सेक्शन 60 जो है, सिर्फ हेडिंग पढ़नी है आपको कि जो राइट है मॉर्गेज का रिडीम करने का वो कहाँ दिया हुआ है, 60 में दिया हुआ है, ठीक है। 60 के बाद आपको जो सेक्शन 60 ए है, ठीक है, ये नहीं पढ़ना आपको। 60 बी आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। 61 आपको फिर पढ़ना है, हेडिंग हेडिंग पढ़नी है इसकी कि राइट है रिडीम का, सेपरेटली भी कर सकते हैं और साइमल्टेनियसली भी कर सकते हैं। 61 की हेडिंग हेडिंग पढ़नी है, ठीक है। 62 अगेन हेडिंग पढ़नी है 62 की भी, ठीक है, right to of unfructuary mortgage to recover possession, ठीक है। 63 आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। यहाँ तक हो गया सबका, टिक कर लो, ठीक है। ये प्री के लिए और सिर्फ और सिर्फ बेरेक्ट से ही पढ़ना है, बेरेक्ट के अलावा कहीं से मत पढ़ना, ठीक है। काम बहुत अच्छे से चलेगा, जितने भी क्वेश्चंस आएंगे सारे ठीक हो जाएंगे, सिर्फ बेरेक्ट से पढ़ लो। ये जितने सेक्शंस टिक लगवा रहा हूँ, कम से कम भी आप 10-15 बार इन सेक्शंस को बेरेक्ट से पढ़ लो, बहुत बढ़िया काम चलेगा आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं आगे, हम लोग 63 ए से आगे चलते हैं। 63 के बाद आएगा आपका, चलिए 63 ए नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। 64 नहीं पढ़ना है, ठीक है। 65 नहीं पढ़ना है, 65 ए नहीं पढ़ना है, ठीक है। और फिर 66 नहीं पढ़ना है, मतलब ये सारे सेक्शन नहीं पढ़ने हैं। 63 ए से लेके 66 तक कोई भी सेक्शन आपको नहीं पढ़ना है। अब आता है 67। 67 की हेडिंग हेडिंग पढ़ लेना, ठीक है। अगर वक्त हो तो थोड़ा अंदर पढ़ लेना। ये राइट है फोरक्लोजर का, वो रिडेम्पशन का आपने पढ़ा था, ये फोरक्लोजर का राइट है, ठीक है। और 67 ए नहीं पढ़ना है आपको। 68 आपको पढ़ना है, लेकिन सिर्फ हेडिंग पढ़नी है 68 की, इसके अंदर मत पढ़ना क्या है वो प्री में नहीं आता है, आपसे पूछा नहीं जाएगा। 69 नहीं पढ़ना है आप लोगों को, ठीक है।
69 ए सिर्फ हेडिंग पढ़नी, अपॉइंटमेंट ऑफ रिसीवर जैसे सीपीसी में पढ़ते हो वैसे टीपीए में भी है अपॉइंटमेंट ऑफ रिसीवर, सिर्फ हेडिंग पढ़ लेना 69 ए की, ठीक है। 70 नहीं पढ़ना है, 71 नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। 72 आपको पढ़ना है, इसकी भी अगेन कह रहा हूँ सिर्फ हेडिंग पढ़ लेना, पता होना चाहिए आपको right of mortgage in possession कहाँ दिया हुआ है, ठीक है। 73 फिर नहीं पढ़ना, 74, 75 ऑलरेडी रिपील है। 76 सिर्फ और सिर्फ हेडिंग, इसके अंदर मत पढ़ना कुछ भी, बहुत लंबा चौड़ा है लेकिन वो प्री में नहीं आएगा। और 77 आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। यहाँ तक हो गया सबका, आगे चलते हैं, ठीक है। 77 से आगे चलते हैं, 77 से आगे चलते हैं। 77 के बाद 78 जो है पोस्टपोनमेंट ऑफ प्रायर मॉर्गेजी, ये प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ना है 78 को। 79 नहीं पढ़ना, 80 ऑलरेडी रिपील्ड है, ठीक है। 81 जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है, हर हालत में क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। और 82 से दोनों सेक्शंस आपको पढ़ने हैं प्री के लिए, 81 एंड 82। 83 नहीं पढ़ना, 84 नहीं पढ़ना, 85, 86, 87, 88 ये ऑलरेडी रिपील किए हुए हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, 86 से आगे निकलते हैं हम लोग। 86 से आगे देखोगे 89 और 90 भी रिपील्ड हैं, ठीक है। उससे थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, 91 से रिडेम्पशन वाले से आते हैं, 91 से। 91 बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा पढ़ना है प्री के लिए, ठीक है। सब्रोगेशन याद रखना है, 92 में दिया हुआ प्री के लिए पढ़ना है आपको, ठीक है। उसके बाद प्रोहिबिशन ऑफ टेकिंग, ये सिर्फ UP वाले पढ़े, 93 यूपीजे वाले पढ़े सिर्फ यूपीजे, ठीक है, और कोई ना पढ़े, ठीक है। वैसे ही 94 जो है आपको हेडिंग याद रखनी है, राइट ऑफ मीन मॉर्गेजी, ठीक है। 95, 96, 97 नहीं पढ़ना, 98 नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। और 99 भी नहीं पढ़ना है। अब आइए 99 नहीं पढ़ना है, इसके बाद कुछ सेक्शंस हो रहे हैं यहाँ पे। चार्ज बिल्कुल पढ़ना है, प्री में आता है, ठीक है, बिल्कुल पढ़ना है आपको, चार्ज क्या होता है, कैसे होता है, ठीक है। 101 नहीं पढ़ना, 102 नहीं पढ़ना, 103 नहीं पढ़ना, लेकिन 104 जरूर पढ़ना है, ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, काफ़ी बार पूछा जाता है प्री में, ठीक है, UP, Punjab एंड छत्तीसगढ़। 105 बहुत अच्छे से पढ़ना है, प्री के लिए है, ठीक है। काफ़ी सेक्शंस मैंने आपके शॉर्टलिस्ट करवा दिए। 106 पढ़ना है प्री के लिए, 107 आपको पढ़ना है प्री के लिए, ठीक है। 108 जो है ना, इसके सिर्फ हेडिंग याद रखना कि राइट एंड लाइबिलिटीज लेसर की और लेसी की कहाँ दी हुई है, ठीक है। 108 हेडिंग हेडिंग याद रखनी है आपको, ठीक है। 109 नहीं पढ़ना है अपने को। अरे ये क्या हो गया भाई, 109 नहीं पढ़ना है अपने को, ठीक है। 1010 पढ़ना है अपने को, ठीक है। 1010 पढ़ना है, प्री में आता है 110 से क्वेश्चन, ठीक है। मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट है, प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है 110। और 111 भी आपको पढ़ना है, डिटर्मिनेशन ऑफ लीज, ठीक है, प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, डिटर्मिनेशन ऑफ लीज 111 बहुत इंपॉर्टेंट है प्री के लिए। 112 नहीं पढ़ना, 113 एंड 114 ये नहीं पढ़ने आप, ठीक है, इनका कोई लेना देना नहीं है प्री एग्जाम से। नेक्स्ट 113 के बाद 114 ए, काफ़ी सारे बच्चे कह रहे थे टीपी के बता दो इंपॉर्टेंट, 114 ए नहीं पढ़ना, ठीक है, 115 नहीं पढ़ना आपको, 116 पढ़ना है आपको प्री के लिए, इफेक्ट ऑफ होल्डिंग ओवर, ठीक है। 117 बिल्कुल पढ़ना है, प्री में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है डायरेक्ट सेक्शन बेस्ड, ठीक है। आ, इसकी जो 116 की जो इलस्ट्रेशन है वो भी पढ़नी है। और इसके बाद 117 की बात करें आपको पढ़ना है, 118 बिल्कुल पढ़ना है, एक्सचेंज क्या होता है प्री में आता है, ठीक है। 119 स्किप कर दो, नहीं पढ़ना, ठीक है। 120 स्किप नहीं पढ़ना, ठीक है। एक्सचेंज ऑफ मनी जरूर पढ़ना है, प्री के लिए इंपॉर्टेंट है। 122 गिफ्ट पढ़ना है आपको प्री के लिए, ठीक है। 123 ये सिर्फ बेरेक्ट से पढ़ना, आपका बहुत अच्छे से होने वाला है एग्जाम, बहुत अच्छे से काम चलने वाला है। 124, 125, 126 ये सारे प्री के लिए। गिफ्ट वाले सेक्शन मत छोड़ना कोई भी, ठीक है, क्योंकि गिफ्ट लेना और देना हर किसी को पसंद है, देना नहीं है पसंद, लेना पसंद जरूर है गिफ्ट हर किसी को, ठीक है। यहाँ तक हो गया ना सबका। 127 भी ये तो बिल्कुल आता है ऑनरेस्ट गिफ्ट वाला, ठीक है। 128, 129 ये जो है ना इस चैप्टर का एक भी सेक्शन नहीं छोड़ना, चैप्टर नंबर 7 का। नाउ अब बात करते हैं चैप्टर नंबर 8 पे, एक्शनेबल क्लेम वाला, ठीक है। पूरे टीपीए करवा दी मैंने, देख लो। ट्रांसफर ऑफ एक्शनेबल क्लेम 130 बिल्कुल पढ़ना है आपको, ठीक है। 130 ए रिपील हो रखा है, ठीक है। 131 नहीं पढ़ना प्री के लिए, ठीक है। 132 पढ़ना है, ये प्री में आता है, ठीक है। 132 पढ़ना है और 133 नहीं पढ़ना, ठीक है। 134 भी नहीं पढ़ना, 135 भी नहीं पढ़ना, 135 ए ऑलरेडी रिपील हो चुका है, 136 एंड 137 ये दोनों आपको प्री के लिए पढ़ने हैं, ठीक है। ये दोनों आपको प्री के लिए पढ़ने हैं। ये लो होगी टीपीए। और दोबारा से कह रहा हूँ, ये जितने सेक्शंस मैंने यहाँ मेंशन करवाए हैं ना, आपको सिर्फ और सिर्फ अपने बेरेक्ट से पढ़ने हैं, ठीक है। बेरेक्ट के अलावा कहीं और मत मंडराइएगा, ठीक है। बेरेक्ट से इन सेक्शंस को कम से कम भी 15, 20, 25, 30 बार रिवाइज कर दो, ठीक है। तुम लोग रियलाइज़ करोगे कि तुम्हें मज़ा आ जाएगा जब एग्जाम देने बैठोगे ना, तो काफ़ी सारे क्वेश्चंस तुम्हें यहीं से मिलेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं करना है, ठीक है।
So this is all about on important questions of transfer of property act, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, ठीक है। और कुछ और किसी एक्ट के इंपॉर्टेंट सेक्शंस पूछना चाहते हो, ठीक है, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, ठीक है। भगवान आपका भला करेगा, <laughs> ठीक है। चलिए, I think this is all about on transfer of property act, ठीक है, सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। So this is from my side. चलिए, bye bye, take care and have a good day. पढ़ते रहे, रिवाइज करें, ठीक है। अब देखो, अब जैसे Punjab का एग्जाम आ गया बाईस को, ठीक है, फैब में आपका UP का आ गया है, जितने बेर एक्ट्स रिवाइज करेंगे उतने ज़्यादा सिलेक्शन होंगे कि आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा। बेर एक्ट रिवाइज करो, एमसीक्यू लगाओ, ठीक है। चलिए, bye bye, take care and have a good day, see you. Video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और Channel को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना।